राधे राधे दोस्तों, welcome to my channel. स्वागत है आपके अपने चैनल Rekha Ki Duniya में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ मसूर दाल के दाल पकौड़े की रेसिपी। तो चलिए मेरे साथ आज हम और आप मिलकर बनाते हैं मसूर दाल के पकौड़े। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और रेसिपी अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। अभी मैंने मसूर दाल को चार घंटे पहले पानी में भिगोकर छोड़ दिया था। जब मसूर दाल अच्छे से फूल गया, उसे धोकर छान कर इस तरह से मिक्सर जार में डाल दिया है। अभी मैंने इसमें लिया है एक छोटा चम्मच साबुत जीरा, दस से बारह दाने काली मिर्च के। अभी इसमें डाल देना है तीन कली लहसुन के। लहसुन का कली मैंने देखिए यहाँ पे थोड़ा बड़ा ही लिया है, अगर छोटा छोटा कलियां हो तो आप छः से सात ले सकते हैं। एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे इस तरह से कट करके ले लिया है। अभी ज़रूरत के हिसाब से हमें इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी डालकर इसको दरदरा पीस लेना है। बहुत ज़्यादा इसे बारीक नहीं करना है, बिल्कुल इसी तरह का हमें यहाँ पे इसे पीसना है। अभी एक बर्तन में इस तरह से इसे निकाल लीजिए। अभी दो मैंने यहाँ पे प्याज लिया है जिसे बारीक लंबे साइज में मैंने कट किया है। दो से तीन हरी मिर्च, मिर्च आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। अभी मैंने इसमें डाल दिया है आधा छोटा चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटा चम्मच यहाँ पे काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी हींग। अभी इसमें डाल दीजिए नमक स्वाद के अनुसार। अभी इन सभी चीज़ों को यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। तेल भी मैंने गैस के ऊपर गर्म होने के लिए रख दिया है। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए तब हमें इसे फटाफट से यहाँ पे फ्राई कर लेना है। तो तेल भी यहाँ पे गर्म हो गया है। जब तेल गर्म हो जाए तब हमें गैस का फ्लेम यहाँ पे मीडियम कर देना है। बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे हमें दाल के पकौड़ों को फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ये ऊपर से तो लाल हो जाएगा और अंदर से कच्चा रहेगा। अभी अपने हाथों पर हल्का सा पानी लगा लीजिए और मसूर दाल के पकौड़ों को इस तरह से तेल में डालते जाइए। फ्रेंड्स, अगर अभी तक मेरी रेसिपी आपको जरा सा भी अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिए। अभी दाल बड़े को हमने यहाँ पे पलट दिया है। तो देखिए दाल बड़ा यहाँ पे बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। अभी इस स्टेज पे हमें इसे बाहर निकाल देना है। तो इसी तरह से मैंने मसूर दाल के सारे पकौड़ों को बनाकर रेडी कर लिया है। तो एलो जी, हमारा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी टेस्टी मसूर दाल के पकौड़े बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। आप अपने मनपसंद चटनी के साथ इसे सर्व कर सकते हैं। आप मसूर दाल के पकौड़े को शाम में चाय के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो बस इस तरह से मसूर दाल के पकौड़े बनाइए और कैसा बना है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अगर आज की मेरी रेसिपी जरा सा भी अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.